Hello everyone, welcome back to our beautiful channel TUC। तो सबसे पहले तो यार आप लोग बताइए कि आप लोग कैसे हो एंड आपकी प्रिपरेशंस कैसी चल रही है। uh, मैं आज स्पेशली ऐसा क्यों पूछ रहा हूँ, because last one week से हमारा पूरा देश काफ़ी डिस्टर्ब्ड है एक टॉपिक को लेके, एंड अगर आप यूट्यूब पे जाओगे तो उसी टॉपिक के रिलेटेड आपको सारी वीडियोस दिखेंगे, राइट। तो इट्स वेरी डिस्टर्बिंग, बट मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि you know आपके गोल के ऊपर फोकस रहिए। डेफिनेटली हम सब डिस्टर्ब हुए हैं इस चीज़ से, बट हमारा गोल है उसके ऊपर हमें फोकस रहना है, राइट। एंड यूट्यूब आपको बहुत सारे वीडियोस रिकमेंड करेगा जो आपके गोल से रिलेटेड नहीं है, but it depends upon you, आपको वीडियो देखना है कि नहीं देखना है, right. So just protect your brain, negativity को दूर रखिएगा, right, positive, because NEET exam is not just about knowledge. आपका positive mental attitude, mental health, physical health, everything is important, right. And अगर आपको कभी भी ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ें शेयर करनी है या आपको कोई सजेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी है, Instagram आईडी है, आप बेझिझक मुझे मैसेज करिए। इवन अपार्ट फ्रॉम केमिस्ट्री कोई चीज़ आपको डिस्कस करनी है, right, I will be helping you as an elder brother. And यहाँ पे पेंडेमिक की बात करें तो आप देख ही रहे हो कि डॉक्टर्स की कितनी ज़्यादा डिमांड है यार, है ना। सो, आप लोग जल्दी जल्दी नीट क्रैक कर लो, अच्छे कॉलेज में एडमिशन ले लीजिए, अच्छे डॉक्टर्स बन जाइए। इस दुनिया को बहुत अच्छे डॉक्टर्स की ज़रूरत है, राइट। सो आपका वो जो ड्रीम है उसको इग्नाइटेड ही रखिएगा। तो इसी के साथ यार शुरू करते हैं हम लोग एनटीए का NEET Paper-13. Now इस पेपर में चार पांच बहुत ही अच्छे और यूनिक क्वेश्चंस मैंने देखे हैं। क्या क्वेश्चंस है, कैसे सॉल्व करना है वो डिस्कस करते हैं। जैसे हर वीडियो में बोलता हूँ, एक्सप्लेनेशन के पहले आप खुद से ट्राई करो क्वेश्चन, तब आपको समझ में आएगा कि आप कौन से पार्ट में कहाँ पे फंस रहे हो, एंड then मेरा एक्सप्लेनेशन देखिएगा। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अ टेट्रा एटॉमिक मॉलिक्यूल एक्स, तो अपने पास है, let's say मैं एक्स फोर लिख देता हूँ, on reaction with nitrogen oxide, जिसका ऑक्सीडेशन नंबर है वन, मतलब वो होगा क्या, N two O, laughing gas, produces two substances Y and Z. Okay, Y plus Z, Y is a dehydrating agent. चलो Y जो है वो क्या है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। While compound Z is a diatomic gas, मतलब ये Z2, इसको गैस लिख देता हूँ, shows almost inert gas behaviour, तो इनर्ट गैस की तरह दिखाई दे रहा है। तो नोबल गैस तो नहीं होगा क्योंकि नोबल गैस डायएटॉमिक तो नहीं होती है, नोबल गैस के अलावा ही कुछ होगा। This substance X, Y and Z are, तो टेट्रा एटॉमिक पहले देख लेते हैं, सब में P four, P four, P four दिया ही है। दूसरा एन टू ओ, अच्छा N2, अच्छा N2O तो दिया ही है ना, अपने को Y ढूंढना है which is a dehydrating agent. Now N2O dehydrating agent नहीं है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट यहाँ पे फॉस्फोरस के कंपाउंड दिए, तो याद रखना P2O5 is a dehydrating agent. But sir P2O5 तो नहीं दिया है, बट उसका डाइमर तो दिया है ना, तो या तो B हो सकता है या तो D हो सकता है। अब यहाँ पे क्या बोला है, Z जो इनर्ट गैस है वो डाई एटॉमिक है, मतलब नाइट्रोजन होगा, आर्गन नहीं होगा, तो फर्स्ट का ऑप्शन क्या आ गया D। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है और थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है ये। क्या बोल रहा है ये question? Arrange the following structure according to their increasing order of acidic behaviour. अब सारे फिनॉल दिए गए, अब फिनॉल में जब H minus H plus donate कर देगा तो क्या बनेगा, O minus. देखो डोनेट करना इंपॉर्टेंट नहीं है, डोनेट करने के बाद जो मॉलिक्यूल है वो स्टेबल होना चाहिए, तो खुशी खुशी डोनेट करेगा। अब देखिए ये माइनस है, माइनस मतलब एक बोझ है, राइट। तो बोझ को स्टेबलाइज कैसे करेंगे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच करके। तो ये सारे हैलोजन्स तो क्या है, माइनस आई इफेक्ट दिखाते ही है ना यार, माइनस आई माइनस आई। अब आप बोलोगे सर फ्लोरीन सबसे ज़्यादा माइनस आई दिखाता है, तो सबसे पहले क्या आना चाहिए, सेकंड, उसके बाद में third, fourth and fifth. But यहाँ पे जो ट्रिकी पार्ट क्या है कि जो फ्लोरीन है उसके पास क्या है, लोन पेयर है, और कार्बन का साइज, कार्बन अगर आप देखो तो क्या है, टू पी टू होता है, और फ्लोरीन क्या होता है, टू पी फाइव होता है, तो साइज काफ़ी कंपेरेबल है। तो इसमें थोड़ा बहुत रेजोनेंस हो जाता है, और रेजोनेंस में क्या करता है, वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, मतलब एसिडिटी को डिक्रीज करता है। तो इस चक्कर में, इस चक्कर में क्लोरीन जो है वो बाजी मार लेता है, राइट। अगर आप बोलोगे सर रेजोनेंस तो क्लोरीन भी दिखाएगा, यस, बट हैलोजेंस में आपको याद रखना है, हैलोजेंस में inductive effect is the dominating effect. तो सब में आई माइनस आई जो है वो डोमिनेटिंग होगा, सिर्फ फ्लोरीन का जो साइज है वो कंपेरेबल है, इसलिए वहां पे रेजोनेंस हो जाएगा। तो सबसे पहले क्लोरीन आएगा और उसके बाद में फ्लोरीन आएगा, तो it is third and then second, third and then second, third and then second. Okay, तो या तो ए हो सकता है या तो सी हो सकता है। लास्ट में क्या आएगा, अपना फर्स्ट आएगा, जो दोनों में दिया है, ठीक है। सेकंड के बाद आएगा फोर्थ, सेकंड के बाद आएगा फोर्थ, तो अपना आंसर क्या है, सी। बात समझ में आ गई, सेकंड का आंसर है सी। आगे बढ़ता है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या बोल रहा है ये क्वेश्चन, चलो देखते हैं ना। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, सॉल्व मत करो, मैं बताता हूँ मिस्टेक क्या है। और ये वाला क्वेश्चन पूरे पेपर में, नीट के नीट थर्टीन जो पूरा पेपर है, सबसे डिफिकल्ट अगर कोई क्वेश्चन हो सकता है बच्चे के लिए तो ये वाला होगा। चलो देखते हैं। 0.016 molar of an acid solution in benzene is dropped on water surface. तो बेंजीन तो क्या होता है, इवेपोरेट हो जाता है, और एसिड क्या करता है, एक मोनोमोलिकुलर फिल्म बनाता है ऑफ सॉलिड टाइप।
ऑलराइट, तो मतलब अपने पास क्या है यहाँ पे, let's say ये वाटर है, उसके ऊपर जो है एसिड एक फिल्म बना देता है। एसिड का कॉन्सेंट्रेशन क्या दिया है, 0.016 molar. What volume of above solution, acid का जो सोल्यूशन है, would be required to cover a 500 surface area. अब सर 500 सरफेस एरिया क्या होता है? It is actually 500 centimetre square area of water with monomolecular layer of acid. Area covered by single acid molecule is, अब ये गलत दिया है, ये वैल्यू अगर आप यूज करोगे तो आंसर आएगा ही नहीं। तो यहाँ पर याद रखो 21 into ten raise to minus twenty metre square, तो एक मॉलिक्यूल इतना एरिया कवर करता है। बात समझ में आ गई? अभी एक मॉलिक्यूल उतना एरिया कवर करता है तो कितना वॉल्यूम लेना पड़ेगा पूरा सरफेस कवर करने के लिए। देखो अभी ध्यान से देखिए, अब ये एसिड दिया है, एक्चुअली में यही क्वेश्चन, यही क्वेश्चन स्पेसिफाई करते हैं कि इसमें एसिड कौन सा है। इसमें जो एसिड है बेसिकली पाल्मिटिक एसिड है, पाल्मी 15 कार्बन, ओके, पाल्मिटिक एसिड, इससे आप सोप बनाते हो, 15 कार्बन और एक कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, लॉन्ग चेन फैटी एसिड है। अभी इसका मोलार मास होता है 256 ग्राम्स पर मोल, है ना। और देंगे क्या देंगे कि भैया 4.24 gram of palmitic acid is use to prepare the solution. Alright, तो अगर आप ये वैल्यू यूज करोगे एक लीटर का सोल्यूशन तो आपको ये कॉन्सेंट्रेशन इतना ही आने वाला है, ठीक है। खैर ये तो मैंने आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दिया कि इंस्टेड ऑफ यहाँ पे तो अपने लिए अच्छा क्या किया है, डायरेक्टली मोलैरिटी दे दिया। अगर ये वेट और मोलार मास देते तो मोलैरिटी पहले ढूंढना पड़ता हमें। ओके, खैर अभी क्या बोला है, एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल कितना सरफेस एरिया कवर कर रहा है, 21। तो कितने मॉलिक्यूल्स लगेंगे, कितने मॉलिक्यूल्स ऑफ एसिड लगेंगे पूरा सरफेस एरिया कवर करने के लिए। तो अपने पास क्या है यहाँ पे 500 centimetre square divided by 21 into ten raise to minus twenty. अगर अच्छा, अगर मैं इसको सेंटीमीटर स्क्वायर लिखता हूँ, सेंटी मतलब ten raise to minus two, square है तो ten raise to minus four, मेरे को यहाँ पे टेन रेस टू फोर लिखना पड़ेगा, बराबर कि नहीं। अब देखिए अब ये क्या हो जाएगा 500, ये इसको ten raise to minus twenty और टेन रेस टू फोर हो गया तो माइनस सिक्सटीन, ऊपर गया तो सिक्सटीन, तो ऐसा मैं लिखूँ five into ten raise to eighteen divided by twenty one. अभी इतने एसिड के मॉलिक्यूल्स लगेंगे पूरा सरफेस एरिया कवर करने के लिए, बट उन्होंने कितने मॉलिक्यूल्स लगेंगे पूरा सरफेस करने, कवर करने के लिए वो नहीं पूछा, कितना वॉल्यूम लगेगा। अब देखो हम क्या करते हैं ना, नंबर ऑफ मोल्स ढूंढते हैं। तो देखो वन मोल में कितने एसिड के मॉलिक्यूल्स होंगे, six point zero two two into ten raise to twenty three. अपने पास कितने मॉलिक्यूल्स आ गए, five into ten raise to eighteen divided by twenty one. अभी इसमें कितने मोल्स है वो हमें पता नहीं है। सर आपने मोल्स क्यों ढूंढा? देखो मोलैरिटी का फॉर्मूला क्या है, molarity is number of moles divided by volume of solution in litre. But यहाँ पे एम एल में दिया है ना, तो मैं एम एल लिखता हूँ और ऊपर मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड करता हूँ, बोले तो टेन रेस टू थ्री। तो therefore volume in M L will be equal to molarity कितना दिया है, sixteen into ten raise to minus three, है ना। हम्म, नहीं नहीं ये मोलैरिटी क्यों लिख रहा हूँ मैं, पहले पहले तो नंबर ऑफ मोल्स लिखना पड़ेगा ना। कितना है नंबर ऑफ मोल्स अपने पास, five into ten raise to eighteen divided by twenty one into ten raise to three. Molarity नीचे आ जाएगा ना, हाँ मोलैरिटी नीचे आ जाएगा, तो मोलैरिटी क्या है, sixteen into ten raise to minus three. So when you solve this, तो अगर आप ये सॉल्व करोगे तो आपको ऑप्शन बी आना चाहिए। बात समझ में आ गई? तो पहले क्या किया, कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स लगेंगे और वो मॉलिक्यूल्स का मोल्स कितना है और उसको मोलैरिटी के फॉर्मूला में डाल दिया। डन। सिंपल सा क्वेश्चन, सिंपल तो नहीं बोलूंगा, थोड़ा सा दिमाग यूज करना पड़ेगा यहाँ पे, तो ये आएगा। कॉपी कर लिया आप लोगों ने, आगे बढ़े। Next is question number four. Marsh gas किसको बोलते हैं? हम्म, सिंपल सा बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, मीथेन गैस को मार्श गैस बोलते हैं। आगे देखो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, ये एक तरीके का नेम रिएक्शन है। C H three C double bond O C L. अब पी डी याद है क्या? P D, P D H two बासो फोर, यहाँ पे क्या बनता है, C H three C double bond O H, aldehyde बनता है। एल्डिहाइड कौन सा रिएक्शन है ये? रोजेनमंड रिएक्शन है। तो ये कौन सा एल्डिहाइड है? Acetaldehyde. So the answer is A. Done. Simple सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ऑलराइट, क्या बोल रहा है ये? For the gaseous reaction, okay, C two H four plus H two gives you C two H six, hydrogenation हो रहा है, डेल्टा एच इज नेगेटिव, मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। The equilibrium concentration of C two H six can definitely be increased by, मतलब हमें फॉरवर्ड रिएक्शन चाहिए, तो क्या करेंगे? देखो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, इसका मतलब क्या, आ, अगर आप किसी फ्लास्क में लेट से रिएक्शन कर रहे हो तो ऑलरेडी ये जो बीकर है एकदम गर्म हो जा रहा है, है ना, तो आप उसको और गर्म ना करो, है ना, तो आप क्या करोगे, इसमें टेम्परेचर डिक्रीज करोगे। एक्सोथर्मिक में टेम्परेचर डिक्रीज करना पड़ता है अगर आपको फॉरवर्ड रिएक्शन में लेके जाना है तो।
अब क्या बोला है, डिक्रीजिंग टेम्परेचर, तो ये तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। अब यहाँ पे इंक्रीजिंग प्रेशर है और यहाँ पे डिक्रीजिंग प्रेशर है। अब देखिए अगर मैं प्रेशर को इंक्रीज करता हूँ, देखो PV is equals to क्या होता है, NRT होता है, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ pressure is directly proportional to number of moles. तो अगर हम प्रेशर बढ़ाते हैं तो इसका मतलब नंबर ऑफ मोल्स भी बढ़ा रहे हैं हम लोग। What we are doing is we are increasing number of moles. तो रिएक्शन उसका उल्टा करेगा ना, रिएक्शन ऐसे डायरेक्शन में जाएगा जहां पे number of moles is less. तो देखिए लेफ्ट हैंड साइड में टू मोल्स है और राइट हैंड साइड में वन मोल है, तो लेस नंबर ऑफ मोल्स कहाँ पे, राइट साइड में है, तो रिएक्शन राइट में जाएगा। तो दो कंडीशंस है, low temperature and high pressure. तो कौन सा अपना आंसर हो गया, ऑप्शन बी। सिक्स्थ का आंसर है बी। सिंपल। तो ये केमिकल, अगर केमिकल इक्विलिब्रियम का मेरा वन शॉट वीडियो देखा है तो ये आपको बड़ा आसान लग रहा होगा, आपने नहीं देखा है तो आप जाके देखिए बच्चों, बहुत सारा मैंने टॉपिक वाइज वहां पे एमसीक्यूज करवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मेरा favourite chapter, amoxicillin is semi synthetic modification of. देखो एमोक्सिसिलिन ये सारे लास्ट में जिसके भी सिलिन आता है ना, तो मतलब वो पेनिसिलिन का डेरिवेटिव है, तो A is the answer. Clear. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। ओहो, इसमें तो सबसे ज्यादा टाइम कंज्यूम होगा, चलो देखते हैं कैसा। So what is question number eight? In how many of the following molecules all atoms are in same plane? तो लगभग चार चार सिक्सटीन मॉलिक्यूल्स दिए हैं और ऑप्शन अगर आप देखो तो जीरो दिया है, टेन इलेवन ट्वेल्व, ओहो एक एक का डिफरेंस ही है, मतलब एक भी आगे पीछे हुआ भैया गया चार मार्क। चलो देखते हैं सी एल एफ थ्री, तो पहला है सी एल एफ थ्री, ये केमिकल बॉन्डिंग का क्वेश्चन है। अभी हैलोजन जो है उसके आउटर मोस्ट शेल में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो तीन बॉन्ड ऑलरेडी बना रहा है, मतलब दो लोन पेयर है, दो लोन पेयर है, तो पांच बॉन्ड बना रहा है, पांच बॉन्ड बनाता है तो क्या होता है, लोन पेयर जो है, लोन पेयर जो है वो इक्वेटोरियल पे आएंगे, है ना, और यहां पर क्या होगा, F F F, so this is T shaped, और तीनों भी अगर आप ध्यान से देखो तो एक ही प्लेन में है। फ्लोरीन एक इस तरीके से एक ऊपर जा रहा है और मतलब परपेंडिकुलर एक दूसरे को, so this molecule is basically planar. आगे बात करते हैं second H two O. H two O तो यार आपको पता ही है, ओ एच एच तीनों एटम एक ही प्लेन में है और यहाँ पे दो लोन पेयर आ रहा है, so this is planar, P लिखता हूँ मैं सिर्फ, है ना। थर्ड दिया है P C L three, phosphorus जो है आउटर मोस्ट शेल में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, तीन बॉन्ड बना रहा है, मतलब उसके पास एक लोन पेयर है। सो ये जो होगा पी एक लोन पेयर इस तरीके से होगा, और जो तीन क्लोरीन है वो एक्चुअली पिरामिडल शेप में होंगे। पिरामिडल शेप में तीन क्लोरीन अलग-अलग दिशा में जाएंगे, मतलब ये बेचारा क्या हो गया, नॉन प्लेनार हो गया। फोर्थ बात करते हैं, बी एफ थ्री में कोई भी लोन पेयर नहीं है, तो बी एफ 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 है ना, सो ये है प्लेनार।
फिफ्थ बात करते हैं एस एफ फोर और एक लोन पेयर है, पांच बॉन्ड बना रहा है मतलब, तो ये भी क्या होगा, ये प्लेनार होगा क्या, क्या लगता है? एक एफ ऊपर जाएगा, एक एफ नीचे आएगा, दो एफ इस तरीके से और एक लोन पेयर ऐसे। अब देखो इक्वेटोरियल पे अगर एक फ्लोरीन होता तो चलो ठीक है, बट दो फ्लोरीन है तो दो फ्लोरीन है तो क्या हो रहा है, आ, वो तो ऐसे बीच में इक्वेटोरियल पे इस तरीके से, बट ऊपर वाला फ्लोरीन क्या हो रहा है वो कुछ इस तरीके से है। मतलब ये दो फ्लोरीन, अगर एक फ्लोरीन होता तो ठीक है, मतलब अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से कोई ऐसा बुक रखूं तो वो एक ही बुक में ऐसे एक ही प्लेन पे आ जाएगा, बट दो फ्लोरीन है ना तो ये वाला फ्लोरीन बाहर आ रहा है। So this is non planar, non planar. Sixth वाला क्वेश्चन देखते हैं, एच टू एस, ये वाटर की तरह ही हो, सॉरी एच टू एस दिया ना, ये वाटर की तरह ही हो गया, तो ये भी क्या हो जाए planar. Seventh O C L two, ये भी वाटर की तरह हो गया, एच टू ओ ये भी क्या है, ये भी प्लेनार ही है। नेक्स्ट एथ बात करते हैं क्या है, S O three. S O three में क्या होता है, S double bond O double bond O double bond O, सारे ऑक्सीजन एक ही प्लेन में है, this is a planar molecule. Ninth में है एक्स ई एफ सिक्स। अभी जेनॉन में आउटर मोस्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, छः तो चले गए बॉन्ड बनाने में, तो एक लोन पेयर बचा। तो देखिए यहाँ पे इसमें जेनॉन बीच में होगा, ऊपर एक लोन पेयर होगा, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच और ये सिक्स्थ वाला फ्लोरीन, तो ये क्या है, नॉन प्लेनार है बेसिकली, है ना। नेक्स्ट टेंथ क्या हो जाएगा आपका, एन एच नहीं, टेंथ क्या है, हाँ एन एच थ्री है। एन एच थ्री में पिरामिडल शेप होता है, तो यहाँ पर दिए अगेन नॉन प्लेनार आ गया। इलेवेंथ में सी सिक्स एच सिक्स तो बेंजीन है, प्लेनार है, हमें पता है it is aromatic, so this is planar. Twelfth में बात करते हैं एक्स सी एफ टू, इसमें कितने लोन पेयर होंगे, आठ में से दो बॉन्ड बनाया, छः बच गए, तीन लोन पेयर है, तीन लोन पेयर है। तो देखिए इसमें कैसा होता है, एक्स ई एफ ऊपर होता है, एक एफ नीचे होता है, बाकी तीन लोन पेयर इस तरीके से होता है। तो जेनॉन और फ्लोरीन एक ही लाइन में है ना, मतलब ये क्या है आपका प्लेनार मॉलिक्यूल। थर्टींथ बात कर लेते हैं, क्या दिया है, एक्स ई एफ फोर, तो चार इलेक्ट्रॉन, हाँ तो यहाँ पे दो लोन पेयर आ गए, बराबर ना, टोटल एट हो जाएगा। तो देखो जेनॉन में ऊपर लोन पेयर आ जाएगा, नीचे लोन पेयर आ जाएगा, और यहाँ पे चार फ्लोरीन आएंगे, है ना। तो it's it's like बीच में देखो ये मेरा हाथ है, बीच में यहाँ पे जेनॉन है और इसी प्लेन में इक्वेटोरियल में चार फ्लोरीन है अलग अलग दिशा में स्क्वायर के शेप में, तो ये आपका क्या हो गया, ये प्लेनार मॉलिक्यूल हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं फोर्टीन्थ के बारे में, P C L five. P C L five definitely यार सब क्लोरीन अलग अलग दिशा में जा रहे हैं, तो ये आपका नॉन प्लेनार मॉलिक्यूल हो गया। सिक्सटीन्थ यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, नहीं फिफ्टींथ बाकी है ना, आई टू सी एल सिक्स। अब देखिए ये एग्जाम्पल है डाइमर का, यहाँ पर आयोडीन आयोडीन है और यहाँ पर एक दो तीन, चार, और बाकी के जो दो क्लोरीन है ना वो ऐसा बीच में होता है ब्रिज की तरह। सो ये दो आयोडीन हो गए और छः क्या हो गया क्लोरीन, और सब के सब एक सिंगल प्लेन में है, तो ये अपना प्लेनार मॉलिक्यूल हो गया। सिक्सटीन्थ में पी एच थ्री जो है एन एच थ्री की तरह होगा, तो ये अपना क्या हो गया नॉन प्लेनार। चलिए देखते हैं फिर क्या क्या आंसर है। सो फर्स्ट बराबर है planar, second, fourth, sixth, seventh, eighth है और इलेवेंथ है, ट्वेल्थ है, फिफ्टींथ है। ऑलराइट, तो देखते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और एक यहाँ पे मिस हो गया ना थर्टींथ, ये भी प्लेनार है, तो अपने को आ रहे हैं आंसर टेन। तो बहुत ही लंबा क्वेश्चन था, ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग था, तो I don't think इतना बड़ा टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन पूछेंगे एग्जाम में। ठीक है, खैर यहाँ पे आ गया, हमने सॉल्व कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन एकदम बच्चों वाला क्वेश्चन है। The properties of elements are the periodic function of atomic number. ऐसा किसने बोला था? एटॉमिक नंबर, पहले एटॉमिक मास कंसिडर करते थे, अभी एटॉमिक नंबर किसने बोला था? ये हेनरी मोस्ले। राइट, नाइन्थ स्टैंडर्ड में कुछ पढ़ा होगा हमने। सिंपल, आगे बढ़ता है। Question number ten, in the estimation of sulphur in organic compound on treatment with conc HNO3 is converted into. Some basic principles of organic chemistry and separation techniques में पढ़ा है हमने, ड्यूमास मेथड, जल्दा, जेल्डाल मेथड, ये सारी चीज़ें। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है मेरा जहाँ पे मैंने वन आवर में पूरा चैप्टर रिवाइज करवा दिया है, तो आप जाके देखिएगा। देखिए बड़ा सिंपल है, यहाँ पे होता क्या है, सल्फर है, let's say water में लिखता हूँ, और एच एन ओ थ्री जो है, conc H N O three, it acts as an oxidising agent here. तो ये वहाँ से अपने को आ जाएंगे तीन नेसेंट ऑक्सीजन, तो ये बनाता है क्या, एच टू एस ओ फोर। तो अपना यहाँ पे आंसर क्या आ गया, सी। सिंपल। चलो आगे बढ़ते हैं। Calculate the number of atoms in each of the following. 52 moles of argon, moles दिया है ना, तो 52 into six point zero two two into ten raise to twenty three. तो ये जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, let's say मैं इसको 6 ही कंसिडर करता हूँ, बारह थर्टी वन, ओके, तो मैं three point one two into ten raise to twenty five लिखता हूँ, तो three, three point one two, तो इलेवेंथ का अपने को आंसर आ रहा है सी। सिंपल। फिफ्थ, तो फर्स्ट का आपने निकाल दिया तो फर्स्ट का ही मैच कर रहा है, तो आगे का करने की वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आगे बढ़े। The major product formed when three methyl two pentene reacts with chlorine water बोला है, है ना, क्लोरीन वाटर याद रखो, क्लोरीन वाटर जब यूज करोगे एच ओ सी एल, तो सी एल जो होगा वो प्लस होगा और वाटर बोले तो ओ एच माइनस वहाँ से आएगा। तो पहले पेंटीन बना लेते हैं, एक दो तीन चार, चार लाइन बनाते हैं तो पांच कार्बन ऑटोमेटिकली बन जाता है। एक दो तीन, थ्री मिथाइल और ये सेकंड पे, ऑल राइट। अभी इसमें हम डाल रहे हैं क्या, C L minus, C L plus O H minus. तो अब देखिए इसको इस तरीके से ट्रीट करिए, इसको एच बी आर की तरह आप ट्रीट करो, that is H plus B R minus. अब मार्कोनिकोफ रूल के हिसाब से ऐड करेंगे तो अमीर को अमीर करना पड़ेगा, मतलब ये वाला जो कार्बन है ये अमीर है, इसको हाइड्रोजन देना पड़ेगा, मतलब एच प्लस, तो इसी को सी एल माइनस देते हैं ना, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे सी एल आ जाएगा और यहाँ पर क्या आएगा, ओ एच, है ना। तो यहाँ पर ऐसा कौन सा आंसर है, ये कार्बन के ऊपर मिथाइल है और इथाइल भी है, मिथाइल है एज वेल एज इथाइल है, तो ट्वेल्थ का अपने को आंसर आ रहा है C. Simple. Next question, question number 13, the major product form by monobromination of phenyl benzoate. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन का। देखिए फिनाइल बेंजोएट क्या होता है, पहले बेंजोइक एसिड आपको ड्रॉ करके बताता हूँ। सी डबल बॉन्ड हो, मैं यहाँ पे ओ एच बना लूँ तो बेंजोइक एसिड, बट हमें यहाँ पे क्या बनाना है, फिनाइल एस्टर बनाना है। अब देखिए मोनोब्रोमिनेशन, ओके, मतलब मुझे बी आर प्लस ऐड करना है कहीं पे। तो अब देखिए यहाँ पर क्या है, C double bond O, this is an electron withdrawing group, और ये जो ऑक्सीजन है ये वाले राइट राइट हैंड साइड वाले रिंग के लिए this is electron donating group. तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में क्या चाहिए हमें, डोनेटिंग ग्रुप चाहिए, तो ये वाले रिंग पे सब्स्टिट्यूशन होगा। अभी जो ऑक्सीजन है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, तो या तो ऑर्थो पे आएगा ब्रोमीन या तो पैरा पे आएगा। तो ओ के बाजू में जो फिनाइल है वहां पे सब्स्टिट्यूशन होगा, ओ के बाजू वाला, ओ के बाजू वाला फिनाइल है, बट यहाँ पे तो यार मेटा पे दिया है, ओ के बाजू वाला जो फिनाइल है पैरा पे, तो इसका आंसर क्या हो गया थर्टींथ का डी। सिंपल। तो गलती से ये लेफ्ट हैंड साइड वाले रिंग पे सब्स्टिट्यूशन मत कर देना। क्वेश्चन नंबर 14 बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है केमिकल इक्विलिब्रियम का। बाय एडिंग इनर्ट गैस, पता है ना ली चैटलियर्स प्रिंसिपल में टेम्परेचर चेंज करते हैं, प्रेशर चेंज करते हैं और वॉल्यूम को कैसे चेंज करते हैं, इनर्ट गैस डाल के। At constant volume, inert gas को दो कंडीशंस में डाला जाता है, एक कांस्टेंट प्रेशर और एक कांस्टेंट वॉल्यूम। तो कांस्टेंट प्रेशर पे डालोगे तब जाके कुछ चेंजेस होंगे, बट अगर आप कांस्टेंट वॉल्यूम में डालो, वॉल्यूम को ही आप कांस्टेंट रख रहे हो तो इनर्ट गैस डालो या नहीं डालो कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा ना। So there will be no effect which is not affected, तो कोई भी रिएक्शन इफेक्ट नहीं करेगा, तो इसका आंसर होगा all of this. But sir अगर कांस्टेंट प्रेशर होता है तो क्या होता है, तो वो रिएक्शन के ऊपर डिपेंड करता है, लेफ्ट हैंड साइड में कितना मोल्स है, राइट हैंड साइड में कितना मोल्स है। अब देखिए अगर यहाँ पे लिखा होता कांस्टेंट प्रेशर तो सिर्फ ये जो ए वाला है उसको कुछ इफेक्ट नहीं होता, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में दोनों साइड में टू टू मोल्स है, तो कैंसिल हो जाएंगे।
बात समझ में आ गई? अगर आपको डिटेल में जानना है तो केमिकल इक्विलिब्रियम का जो मैंने वन शॉट बनाया उसके एकदम एंड में मैंने ये चीज़ कवर की है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा सारे वन शॉट सीरीज के प्लेलिस्ट का। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। For an exothermic reaction following two steps are involve. पहला स्टेप स्लो है, दूसरा स्टेप फास्ट है। Which of the following graph? Okay, अब आपको अगर एस एन वन रिएक्शन पता है स्टूडेंट्स, एस एन वन रिएक्शन में सबसे पहले क्या बनता है? फर्स्ट स्टेप में carbocation and that is the slow step, और सेकेंड स्टेप में न्यूक्लियोफिलिक अटैक होता है, that is the fast step. तो यहाँ पे भी पहला स्टेप स्लो है, दूसरा फास्ट है ना। बताइए एस एन वन में ई पी डी ग्राफ कैसा दिखता था? स्लो स्टेप मतलब हाईएस्ट ट्रांजिशन स्टेट जाएगा वो, फिर दूसरे स्टेप के लिए कुछ इस तरीके से। ऐसा ग्राफ आपको चेक करना है कहाँ पर है। तो पहला जो ट्रांजिशन स्टेट है, एक्टिवेशन एनर्जी जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए। तो इसका आंसर हो रहा है फिफ्टींथ का बी। बात समझ में आ रही है? बी भी आपको दिखाई दे रहा है और डी भी दिखाई दे रहा है, बट इसमें अगर आप डी में देखो तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सिमिलर एनर्जी लग रहा है, बट बी is like बोल सकते हैं ना कि बहुत ज़्यादा क्लोजेस्ट आंसर है, राइट। तो फिफ्टींथ का अपना आंसर हो गया बी। क्लियर? आगे बढ़ता है। The gas evolved when C H three M G B R in methanol is. अब देखिए बच्चों, C H three M G B R जो है, एम जी के टकले पे पार्शियल पॉजिटिव और सी एच थ्री के ऊपर नेगेटिव। इसके बाजू में आपने क्या डाल दिया? सी एच थ्री ओ एच, मतलब पोलार सॉल्वेंट आपने डाल दिया, पोलार प्रोटिक। तो ये जो सी एच थ्री है ना, ये माइनस क्या करता है, एच प्लस को गोद ले लेता है तुरंत, तो ये बन जाता है सी एच थ्री और H, that is C H four, methane बन जाएगा। तो इसका आंसर क्या है? ये। तो इथेनॉल ही नहीं, आप अगर कार्बोक्सिलिक एसिड लो, आप अगर एसिटिलीन लो, कोई भी एसिडिक एच प्लस आ गया ना तो आपको हाइड्रोकार्बन मिल जाएगा। यार याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 17, एसिटोनाइट्राइल क्या होता है? सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए। This is acetonitrile. इसको कई बार हम लोग मिथाइल साइनाइड भी बोलते हैं, या क्या बोलते हैं, दूसरा नाम क्या है, इथेन नाइट्राइल। तो ये तीन अलग-अलग नाम है इसके, दो यहाँ पे और, और एक यहाँ पे दिया है। इसका अगर हम रिडक्शन करेंगे, चार हाइड्रोजन डाल देता है तो क्या बन जाएगा, C H three C H two N H two, ethyl amine बन गया ना। कहाँ पर है इथाइल अमाइन या इथेन अमाइन? Option C. Simple था कि नहीं? चलो आगे बढ़ता है। Question number 18, for the closest packing of atoms A, radius R A दिया है, the maximum radius of atom B, then that that can be fitted into octahedral voids. Okay, B को ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स में डालना है, मतलब बी क्या होगा, आपका कटायन होगा, क्योंकि कटायन का साइज छोटा होता है, वही जाके टेट्राहेड्रल या ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स में जाता है। अब ये रेडियस रेशियो रूल का क्वेश्चन है। अब देखिए, ये स्लाइड याद आ रहा है, मेरे सॉलिड स्टेट के वन शॉट में मैंने बताया था। अब देखिए स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट, यहाँ पे ऑक्टाहेड्रल दिख रहा है, इसका वैल्यू क्या है 0.414 से लेके 0 पॉइंट, देखो 0.414 से लेके 0.732। तो हमें क्या बोला है, मैक्सिमम बोला है ना, तो रेडियस ऑफ कटायन क्या है बी, और अनायन को हम ले लेते हैं A, is equals to maximum होगा 0.732, तो R B is equals to 0.732 of R A, right. तो ये अपना आंसर होगा। तो कहाँ पर है भैया, ये रहा ऑप्शन डी। तो एटीन्थ का आंसर हो गया डी। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ ऐसे क्वेश्चंस बहुत बार आए हैं। तो ये जो टेबल है ना, ये जो टेबल है पूरा सारे वैल्यूज आपको आने चाहिए, याद करके जाना पड़ेगा, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। Next question, arrange them in order of their acidity, नहीं order of stability of enol बोला है। चलो बड़ा सिंपल है, स्टेबिलिटी ऑफ इनॉल, कई बार इसका एसिडिटी भी पूछा जाता है। अब देखिए यहां पर जो है एक H plus अगर ये डोनेट करेगा, H plus अगर डोनेट करेगा तो क्या हो जाएगा, यहां पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। कितने H plus donate करता है, दो H plus खुशी खुशी डोनेट कर सकता है। सर यहां से ही H plus क्यों निकलता है, because this carbon is flanked by two electron withdrawing group, electron withdrawing group. तो दो दो हाइड्रोजन ये खुशी से डोनेट करेगा, है ना। और यहाँ पे सिर्फ एक ही हाइड्रोजन है, यहाँ पे तो कोई हाइड्रोजन ही नहीं है, तो यहाँ पे इनॉल बनने के चांसेस ही नहीं है ना। तो इनॉल बनने के ज्यादा चांसेस कहाँ पर है, जहाँ पे ज्यादा हाइड्रोजन है, that is option 1। तो 1 2 3 is our answer, 1 2 3 option B. Simple acidity का क्वेश्चन आया तो यही सीक्वेंस होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बायोमोलिक्यूल्स का क्वेश्चन आ गया है, न्यूक्लिक एसिड का। Among the following set of base, which set of base present in both DNA and RNA? अब देखिए यहाँ पे यूरासिल दिया है, यूरासिल सिर्फ किस में होता है, आरएनए में होता है, एडिनाइन, गुआनाइन एंड साइटोसिन। तो यहाँ पर इसका आंसर होगा बी, ये तीनों भी डीएनए में भी होता है एंड आरएनए में भी होता है। तो यहाँ पर आपका 20 का आंसर है बी। सिंपल है कि नहीं? चलिए बायोमोलिक्यूल्स का भी वन शॉट मैंने बनाया है, आप जाके देखिएगा अगर नहीं देखा है तो। कंसिडर द रिएक्शन, तो चलिए डाइक्रोमेट का रिएक्शन यहाँ पे दिया है। What is the quantity of electricity in coulombs needed to reduce 1 mole of dichromate ion? देखिए 1 mole of dichromate ion को कितने इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत पड़ रही है, 6 moles of electrons. देखिए 1 mole of electron is equal, is equivalent to 1 Faraday, तो 6 moles of electron will be equal to 6 Faraday, but coulombs में बोला है ना, तो 6 फैराडे मल्टीप्लाइड बाय 96,500। तो आप मल्टीप्लाई करो तो कितना आता है, अरे करना पड़ेगा बाबा मम्मी, 0 0 तीस, ये छत्तीस और तीन कितना होता है भैया? थर्टी नाइन ये कितना हो जाएगा? फिफ्टी फोर फिफ्टी सेवन तो इसको अगर मैं पॉइंट डालूँ तो into ten raise to five ऐसा कहाँ है? Five point seven nine into ten raise to five ओहो, कितने सारे क्लोज आंसर दिए ना। तो इसका आंसर हो गया ए। सिंपल। चलिए आगे बढ़ता है। मतलब ये वाला जो क्वेश्चन था पहले वाला, ये अपना मल्टीप्लिकेशन का टेस्ट था कि भैया मल्टीप्लाई कितने अच्छे से करता है। Question number 22, which of the following octahedral complexes will not show geometrical isomerism? बोले तो सिस ट्रांस। सिस ट्रांस पता है ना? सिस बोले तो जब दो सिमिलर ग्रुप आजू बाजू में होंगे, और ट्रांस बोले तो जब दो सिमिलर ग्रुप ऑपोजिट डायरेक्शन में होंगे। तो देखिए ये तो दिखा सकता है, जो बी टू है वो सिस ट्रांस दिखा सकता है, ये नहीं दिखाएगा। अच्छा ये कौन नहीं दिखाएगा वो पूछा है ना, तो राइट आंसर is B, क्योंकि एक ही बी है ना यार, मिनिमम दो बी तो लो आप, ताकि कंपेयर कर सको। बी भी बाजू में आ गया तो सिस, ऑपोजिट में आ गया तो trans. Next question number 22, अरे बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, पी ब्लॉक का है। Identify the correct statement about borazine. अब बोराजिन का स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, क्या है भैया बोराजिन? फॉर्मूला तो दिया है B N B N B N B N. अब देखिए यहाँ पर alternate double single double single, हम्म, कभी डबल कभी सिंगल कभी डबल। मैंने देखे हैं ऐसे स्टूडेंट्स, कभी डबल कभी सिंगल डबल, मतलब उनकी ज़िंदगी उसी में चली जाती है, क्या पता क्या गोल है। ठीक है चलो, समझदार को इशारा ही काफ़ी, मैं क्या बोल रहा हूँ उनको समझेगा अभी, है ना। इशारों इशारों में बहुत कुछ बता रहे हैं सर। ऑलराइट, तो यहाँ पे बोरॉन जो है अपनी औकात से ज़्यादा बॉन्ड बना रहा है तो उसके टकले पे नेगेटिव चार्ज आएगा, और अमोनिया जो है चार बॉन्ड बना रहा है तो प्लस चार्ज, बराबर। अब देखो ये बेंजीन जैसा नहीं दिख रहा है, इसको इनऑर्गेनिक बेंजीन बोल सकते हैं, इनऑर्गेनिक बेंजीन। तो बेंजीन तो क्या होता है यार, एरोमेटिक होता है ना, ऑल्टरनेट डबल एंड सिंगल है, तो बोराजीन इज एरोमेटिक, बहुत सही बोले भाई। There are four isomers of bi substituted molecule. Benzene में तो सर तीन ही आ सकता है, एक ऑर्थो आ सकता है, एक मेटा आ सकता है, पैरा। ये इतना शाना कैसे निकल रहा है कि चार चार दिखाएगा, मतलब बेंजीन को चुनौती। चलो देखते हैं ये स्टेटमेंट सही है कि नहीं। ये मैं यहाँ पे डबल सिंगल अभी नहीं बना रहा हूँ, सिर्फ एक सिंगल बॉन्ड बना रहा हूँ, जस्ट कि सोल्यूशन फटाफट कर दे। अब देखिए आप क्या कर सकते हो, पहले केस में तो यहाँ पर Cl और यहाँ पर Cl डाल दो, दूसरा एक और केस क्या कर सकते हैं, यहाँ पे मैंने Cl लिया है जस्ट टू अंडरस्टैंड, कुछ भी ले सकते हैं वैसे। अब मैंने क्या किया, B और N के ऊपर किया ना, तो आप क्या करो अभी B और B के ऊपर डाल दो, और नेक्स्ट क्या हो जाएगा, नेक्स्ट क्या हो जाएगा, अभी आपको समझ में आ गया होगा नेक्स्ट क्या होगा। नेक्स्ट क्या कर सकते हैं, एकदम ऑपोजिट डायरेक्शन में ले सकते हैं Cl और यहाँ पे Cl। एक और बनेगा क्या, what do you think भाई लोग, एक और बनेगा क्या? कितना गंदा रिंग बना रहा हूँ ना मैं, शर्म आनी चाहिए, ठीक है। <laughs> और क्या हो सकता है, अब देखो ये जो सेकंड वाला स्ट्रक्चर है इसमें मैंने क्या किया है, ये one two three one three positions पे बनाया ना, बट किसका बनाया है, बोरॉन के ऊपर क्लोरीन डाल दिया। मैं ऐसे भी तो कर सकता हूँ ना, नाइट्रोजन के ऊपर क्लोरीन डाल दूँ वन थ्री पोजीशन पे, बात समझ में कि तो ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया, ये समझ में आ गया। पहला वाला तो ठीक है आजू बाजू में है, और यहाँ पे ये ऑपोजिट। तो यस, बोराजिन ने चुनौती दी है बेंजीन को, चार आइसोमर बनाता है। तो भैया सेकंड पॉइंट भी सही बोल रहे हो, बेंजीन यार एरोमेटिक है, एकदम स्टेबल कंपाउंड है। बोराजिन को अनस्टेबल बोल सकते हैं क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव लेके बैठा है, बोझ लेके बैठा है। चलो थर्ड पॉइंट क्या बोल रहा है, borazine is more reactive towards addition reaction. That's yes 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 yes, borazine is more reactive. तो तीनों स्टेटमेंट सही है। तो 23 का आंसर क्या हो गया अपना, डी, बराबर। चलो सारे पॉइंट्स मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, आगे बढ़ते हैं भैया। इसको अगर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ रिड्यूस किया तो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की खास बात क्या है, वो डबली बॉन्डेड कार्बन के ऊपर अटैक नहीं करेगा। ये सिर्फ सी एच ओ को किस में सी ओ एच को किस में कन्वर्ट कर देगा, सी एच टू ओ एच में। तो ऐसा ऑप्शन बी है, डायरेक्टली डन। आगे बढ़ता है 24 के बाद 25। The starting material used in Solvay's process, S block का क्वेश्चन है। सॉल्वेज प्रोसेस याद करिए, नमक यूज करते थे, ब्राइन सोल्यूशन 10% NaCl solution. तो यहाँ पे 25 का आंसर क्या हो गया, बी। मैं चाहिए तो सॉल्वेज प्रोसेस के मेरे पर्सनल नोट्स का जो पीडीएफ है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से डाउनलोड कर लेना। अब क्या बोला है ये 26th question, compound P okay forms a precipitate with AgNO3। तो भैया ये AgNO3 है, उसके अंदर कोई तो आपने कंपाउंड P डाला है और वो एक कंपाउंड बनाता है जो कि प्रेसिपिटेट है। The precipitate dissolves in excess reagent P। अच्छा, अगर इसके अंदर एक्सेस में अगर P को डाला तो वो क्या हो जाता है, प्रेसिपिटेट बन जाता है, प्रेसिपिटेट बन जाता है मतलब सोल्यूशन से निकल जाता है। P cannot be, ओहो P cannot be पूछा है। देखो ये थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है, ट्रिकी रिएक्शन है। अब देखिए ये पूरा लिस्ट यहाँ पर है। तो पहला देखिए AgNO3 में आपने क्या डाल दिया, KOH डाल दिया, तो क्या बन गया यहाँ पे? ये ऑप्शन कौन सा ऑप्शन बात कर रहे हैं, ऑप्शन KOH दिया है, KCN दिया है, Na2S2O3 दिया और NH3 दिया है।
KOH डालोगे तो क्या मिलेगा? Ag2O, silver oxide, black colour का पीपीटी है। इसके अंदर एक्सेस NaOH डालोगे तो कोई रिएक्शन नहीं होगा, प्रेसिपिटेट का प्रेसिपिटेट ही रहेगा। AgNO3 के अंदर अगर आप साइनाइड डालोगे तो AgCN white precipitate मिलेगा। एक्सेस अगर आप डाल दोगे तो वो जाके क्या हो जाएगा? सोल्यूबल हो जाएगा। इसमें भी सोल्यूबल हो जाएगा, इसमें भी सोल्यूबल हो जाएगा। हम्म, तो अपना आंसर क्या हो गया यहाँ पे, क्या हो गया? ऑप्शन ए, 26 का आंसर है ए, ए क्लियर। तो ये सारे रिएक्शन जो यहाँ पे मेरे हैं, मैंने यहाँ पे लिखाया है, जो यहाँ पे स्क्रीनशॉट डाला है, आप इसको नोट डाउन करिएगा। क्लियर, आगे बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 27, addition of sodium hydroxide solution to a weak acid buffer. Okay, buffer का क्वेश्चन है, पीएच दिया है, आयोनाइजेशन कांस्टेंट Ka दिया है, रेशियो ऑफ सॉल्ट। तो देखो बफर सोल्यूशन में हेंडरसन हैसलबैच इक्वेशन आता है कि भैया pH is equals to pKa plus log of salt का कॉन्सेंट्रेशन अपॉन एसिड का कॉन्सेंट्रेशन। तो हमें क्या पूछा है? Ratio of salt to acid, मतलब S upon A पूछा है। देखो पीएच क्या दिया है? पीएच दिया है 6 और हमें Ka दिया है, pKa नहीं दिया। देखो pKa is equals to negative log to the base 10 Ka, तो is equals to negative log of ten raise to minus five, minus five आगे आ जाएगा तो फाइव लॉग टेन वन होगा, तो ये हो गया five plus log of S upon A. तो देखिए log of S upon A will be equal to what, 1 होगा। लॉग का, लॉग के आगे कौन सा वैल्यू आएगा तो 1 आंसर आता है। Log of 10 is equals to 1 ना, तो भैया ऐसे बोल सकते हैं S upon A is equals to 10, that is 10 by 1 बोल सकते हैं। तो ten is to one, twenty seven का आंसर है ए। तो हेंडरसन हैसलबैच इक्वेशन यहाँ पे आना चाहिए था, ये मैंने आयोनिक इक्विलिब्रियम में करवाया है। Next question,
Question number 28. The electron was shown experimentally to have wave properties. तो यार ये तो बड़ा फेमस है। एक्सपेरिमेंटली किसने प्रूव किया था? डेविसन एंड जर्मर ने प्रूव किया था, राइट। तो ये याद रखिए। देखो एक्सपेरिमेंट, अपना एक्सपेरिमेंट एंड साइंटिस्ट के नाम भी ये लोग पूछते हैं किसने क्या डिस्कवरी किया, तो इंट्रोडक्शन में कई बार वो होता है, तो वो भी पढ़ के जाना पड़ेगा। Next, the ability of an ion to bring about coagulation of a given colloid. पता है ना कोएगुलेशन कैसे आता है? सपोज एक कोलॉइड है जो कि पॉजिटिव है, पॉजिटिव कोलॉइड है, तो उसके अंदर हमने क्या डाल दिया, कोई आयन, आयन या इलेक्ट्रोलाइट डाल दिया। कौन सा डालेंगे? नेगेटिव। तो जाके उसको कोएगुलेट कर देगा, मतलब प्रेसिपिटेट बना देगा। तो किसके ऊपर डिपेंड करता है? देखो अगर मैं आपको बोलूँ, मेरे पास है सी एल माइनस और क्या है S O four two minus, तो कौन सा ज्यादा पावरफुल होगा? तो SO4 two minus powerful होगा क्योंकि उसके ऊपर टू माइनस चार्ज है। तो magnitude and sign both of them are important ना, क्योंकि अगर मैं इसको कोएगुलेट करने के लिए पॉजिटिव डालूं तो थोड़ी ना वो कोएगुलेट होगा। तो साइन भी as well as magnitude of charge दोनों मैटर करता है कोएगुलेशन के लिए। तो option D is the right answer. ठीक है, अभी delta U is equal to isobaric work, adiabatic work, isothermal work and isochoric work. देखो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स क्या बोलता है, delta U is equals to Q plus W. अभी delta U is equals to अपने को वर्क करना है, तो Q क्या होना चाहिए, zero. Q is equals to zero कब होता है, एडियाबैटिक प्रोसेस में, बराबर। So delta U is equals to W, इस वर्क को क्या बोलते हैं, एडियाबैटिक वर्क। तो option B is the right answer. ठीक है, next, sodium extract is heated with concentrated HNO3। अगर आप ध्यान से देखो, some basic principles of organic chemistry and isolation techniques, right, extraction techniques, उसके ऊपर दूसरा क्वेश्चन आया है इस मॉक टेस्ट में। मतलब वो चैप्टर इंपॉर्टेंट है, बच्चे इग्नोर कर देते यार। लेजाइन्स टेस्ट, इस लेजाइन टेस्ट बोले तो sodium sodium fusion extract test है ये, राइट। कई बार वो जो पर्शियन ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स आता है, उस, उसका क्या, उसका फॉर्मूला क्या है, ये सारे क्वेश्चंस आते हैं। आप देखिएगा वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इग्नोर मत करो उसको, उस चैप्टर को। अभी sodium fusion extract is heated with concentrate before test for halogen. देखो हैलोजन के लिए किया था हमने, साइनाइड के लिए किया था, बोले तो नाइट्रोजन के लिए किया था एंड सल्फर के लिए किया था। तो हैलोजन के केस में हमें सिर्फ हैलोजन चाहिए ना, we don't want nitrogen and sulphur, तो उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए हम कॉन्क HNO3 डालते हैं। तो 31 का अपना आंसर आ रहा है सी, बराबर। Sulphide and cyanide if present are decomposed by conc HNO3, hence do not interfere in the test. Very famous question from this chapter. Question number 32 कैसे सॉल्व करना है मैं आपको बताता हूं। What amount of bromine will be required to convert 2 gram of phenol into 2,4,6 tribromophenol? ठीक है, सो अपने पास क्या है, फिनॉल है। What amount of bromine, इसके अंदर ब्रोमीन डालना पड़ेगा, ब्रोमीन वाटर डालेंगे और ये क्या बनाएगा, two comma four comma two comma four comma six. ठीक है, बी यहाँ पे बी आर है, यहाँ पे बी आर है और यहाँ पे बी आर है। यहाँ पे बी आर कितना लेना पड़ेगा, 3, तब जाके यहाँ पे तीन एच बी आर भी आएगा। अब फिनॉल क्या होता है, C six H six O H. इसका क्या करेंगे, twelve into six plus seven, सात हाइड्रोजन है, प्लस ऑक्सीजन कितना है 16, ये 72 और ये प्लस कितने करेंगे आएगा 23।
95 हो गया। अब यहाँ पे ब्रोमीन Br2, एक Br का वजन if I am not wrong 80 होता है, तो Br2 का हो जाएगा 160 इंटू थ्री, मतलब ये 480। तो ये भैया अगर 480 ग्राम ब्रोमीन रिएक्ट करता है तब जाके हमें क्या मिलता है, तब वो किसके साथ रिएक्ट करता है, सॉरी 95 ग्राम फिनॉल के साथ रिएक्ट करता है। फिनॉल का बराबर लिया ना हमने, हम्म, ठीक है, देखते हैं आंसर क्या आएगा। What amount of bromine will be required to, तो 2 ग्राम फिनॉल के लिए चलो x ले लेते हैं इसको, तो x will be equal to 480 into two divided by 95। तो इसका अप्रोक्सीमेटली आपको 10 के अराउंड आंसर आएगा। अगर 10, अगर आप मल्टीप्लाई करो तो ये क्या होता है, 0, ये हो जाएगा 6 और ये 9, 960 डिवाइडेड बाय 95, तो अप्रोक्सीमेटली 10 हो गया ना, तो 10 के around answer that is C. Simple, तो कुछ नहीं था यार, स्टोइशियोमेट्री का क्वेश्चन था। आगे बढ़े, 32 के बाद है अपने पास यहाँ पे 33। अच्छा क्वेश्चन है केमिकल काइनेटिक्स का। For the decomposition of HI at 1000 Kelvin, 2HI gives you H2I2. Data दिया है और पूछा है ऑर्डर क्या है। देखिए जब HI का कॉन्सेंट्रेशन 0.1 था तब रेट क्या था, 2.75 into ten raised to minus eight. अब कॉन्सेंट्रेशन हमने क्या कर दिया, डबल कर दिया है, तो क्या रेट डबल हो रहा है क्या? नहीं सर, 2.75 इंटू टू करेंगे तो यार 11 थोड़ी ना आता है, तो क्या करते हैं 2.75 इंटू फोर करते हैं, है ना, इंटू फोर करते हैं। तो 4 करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 20, ये हो जाएगा 30 और ये हो जाएगा 11, 11 आ रहा है ना, तो मतलब 4 गुना बढ़ रहा है, 4 गुना बढ़ रहा है, मतलब एच आई के टकले पे क्या आएगा 2, हम्म, जो भी कॉन्सेंट्रेशन टर्म है उसके टकले पे 2 आएगा। तो it is basically a second order reaction, बराबर। तो this is a second order reaction, option B. तो देखो एकदम डबल हो गया, मतलब कॉन्सेंट्रेशन को भी डबल किया तो रेट भी डबल हो रहा है, मतलब उसी के हिसाब से बढ़ रहा है, तो ऑर्डर will be 1। But अगर 4 गुना हो गया तो ऑर्डर will be 2, हम्म, क्योंकि उसका स्क्वायर हो जाता है ना। 34, molecular weight of oxalic acid is 126, ठीक है। The weight of oxalic acid required to neutralize 100 cc of normal, अच्छा एसिड बेस का रिएक्शन है तो याद रखने का कि भैया equivalent of acid oxalic acid is equals to equivalent of NaOH। अब यहाँ पे कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन हो रहा है तो ऐसे भी तो बोल सकते हैं ना यार कि N1 V1 is equals to N2 V2, बराबर। तो चलो इसको यहाँ पे ये ऑक्सैलिक एसिड है और ये है NaOH, कितना नॉर्मल दिया है, ऑफ नॉर्मल बोले तो 1 नॉर्मल है, तो NaOH का नॉर्मेलिटी 1 दिया है और वॉल्यूम दिया है 100 ml।
इसका कितना वॉल्यूम लेना पड़ेगा, कितना वॉल्यूम लेना पड़ेगा वो दिया है क्या? वो तो नहीं दिया है। तो नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला क्या है? Normality is number of gram equivalent. Number of gram equivalent कैसे आता है? Given mass upon equivalent mass. Equivalent mass क्या है? 126 डिवाइडेड बाय 2 करूंगा, क्योंकि, क्योंकि ऑक्सैलिक एसिड दो H plus donate कर सकता है, into volume of solution. Okay, तो यहाँ पे V1 V1 आ गया, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा ना यार। तो क्या बचा यहाँ पे? M divided by 63 is equals to 100। अच्छा, सिर्फ यहाँ पे ये ध्यान रखना, ये लीटर में था ना, ऊपर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 1000 से अपने को, बराबर। तो 1000 जो है, 1000 को हम लोग कहाँ पे ले लेते हैं, यहाँ पे नीचे ले लेते हैं, ये हो गया 1000। तो m is equals to 63 divided by 10, that will be 6.3। तो 34 का अपने को क्या आंसर आ रहा है? A। तो यहाँ पे क्या फॉर्मूला यूज करना था? N one V one is equals to N two V two. ठीक है, तो ऊपर वाला क्यों लिखा पता नहीं, बट मैंने आपको बता दिया कि एसिड बेस में आप ये भी कर सकते हो, बट हमें यहाँ पे N one V one is equals to N two V two use करना था। Next question.
Next is question number 35, atomic structure का क्वेश्चन है। चलो बहुत बढ़िया, देखते हैं। The energy of second Bohr unit, Bohr orbit of hydrogen atom is minus three twenty eight kilo joules, ठीक है। Hence the energy of the fourth orbit would be. देखिए इसमें आप डायरेक्टली फॉर्मूला यूज कर सकते हो कि भैया E N is equals to minus क्या था वो तेरह बारह, क्या तेरह बारह डिवाइडेड बाय एन स्क्वायर। तो is equals to minus तेरह बारह डिवाइडेड बाय कौन से ऑर्बिट का चाहिए, फोर्थ ना, तो फोर स्क्वायर कर देंगे, तेरह बारह डिवाइडेड बाय, अरे फोर्टी टू लग रहा है, फोर स्क्वायर सिक्सटीन। तो ये भैया कितने में से जाएगा, अगर मैं इसको ये पॉइंट लिखता हूँ तो into ten raise to two. ऊपर वाला अगर थोड़ा सा ज़्यादा होता ना, सिक्सटीन होता ना, तो डायरेक्टली हंड्रेड आंसर आता, बट हंड्रेड से थोड़ा सा लेस आएगा, हंड्रेड से थोड़ा सा लेस, ऐसा कोई ऑप्शन है? Option D, minus eighty two kilo joules per mole. Okay, तो ये किलो जूल्स पर मोल में आपको आंसर आता है। थर्टी फाइव हो गया, पेपर खत्म होने वाला है, बहुत ही बढ़िया। ना ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का। क्या बोला है? The resistance of one normal solution of acetic acid is 250 ohm when measured in a cell having a cell constant, cell constant भी दिया है, ठीक है। अपने को क्या पूछा है? इक्विवेलेंट कंडक्शन, कैप EQ पूछा है। कैप EQ क्या होता है? Kappa into thousand divided by normality, बराबर के नहीं? अभी कापा तो इन्होंने डायरेक्टली दिया नहीं है, तो हमें ये पता है कि kappa is equals to G into G star, but G क्या है? वन अपॉन आर है, और जी स्टार क्या है? वो तो सेल कांस्टेंट है। रेसिस्टेंस दिया है क्या उन्होंने? यस, 250 दिया है, और जी स्टार कितना दिया है? 1.15। तो कापा का वैल्यू मिल गया, तो kappa is 1.15 divided by 250, into normality कितना दिया है वन नॉर्मल, और ऊपर किस क्या करना पड़ेगा मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड, तो हो जाता है one one five zero divided by two fifty, zero zero गया, ये कितने जा जाएगा रे भैया, पच्चीस चौक सौ। हम्म, हिंदी में पार्ट पढ़े थे मैंने बचपन में। चलो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड हो गया, हंड्रेड फोर पॉइंट समथिंग आएगा। तो इसका आंसर क्या है, सी, थर्टी सिक्स का सी। डन, थर्टी सिक्स का सी आंसर आ गया आप लोगों को भी। आगे बढ़ता है। A salt Ma2 ionizes as, okay ये दिया है, it was found that the given solution of the salt had the same freezing point as that of glucose of twice the molality. The degree of ionization, मतलब अल्फा पूछा है। आप लोग ने किया क्या सॉल्व नहीं किया है? अगर आप पूरा वीडियो मनोरंजन जैसा देख रहे हैं बिना पॉज करके, तो एक बार इसको ट्राई कर लो, एटलीस्ट इसको ट्राई कर लो एक बार, देखो आता है कि नहीं। ठीक है, ठीक है, तो भी कोई लोग करेंगे ही नहीं, कुछ लोग तो ऐसा ही है, आप बता दो ना सर क्या टेंशन है। ठीक है, बताना तो मेरा फर्ज है यार, बता देता हूँ। अब बोला क्या है कि फ्रीजिंग पॉइंट जो है किसका, एम ए टू का, it is equivalent to freezing point of glucose, बराबर। बट क्या बोला है, glucose of twice the molality, मतलब जो मोलालिटी ऑफ ग्लूकोज है it is twice that of molality of M A two solution. इतना क्लियर हो गया। अब देखिए डेल्टा टी एफ क्या होता है, delta T F is equals to M into M into, ऐसा लिखता हूँ ना, के एफ इंटू एम लिखता हूँ, क्या टेंशन ले रहा हूँ मैं भी, के एफ इंटू एम। बट देखिए क्या ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट है? नहीं सर, ये तो इलेक्ट्रोलाइट है, तो ये हम बात कर रहे हैं एम ए टू के बारे में, तो मुझे यहाँ पे आई डालना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा क्या, T F naught minus T F is equals to I into K F into M. ये हो गया जीरो माइनस टी एफ, ये टी एफ किसका है, एम ए टू का है, is equals to I into K F into M. चलो इस इक्वेशन को मैं एज it is रखता हूँ, आगे जाके जीरो हट जाएगा, that doesn't bother. Next किसका बारे में बात करेंगे, ग्लूकोज के बारे में। डेल्टा टी एफ को आप लोगों को हिंट आ गया होगा, हिंट आ गया तो आप खुद से भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे आई मैं नहीं लूंगा, यहाँ पे डायरेक्टली के एफ इंटू एम लिखता हूँ। एम किसका है, ये एम ए टू का है ऊपर वाला, और ये ग्लूकोज का है। अब यहाँ पे भी क्या आएगा, zero minus T F, T F किसका, ग्लूकोज का, के एफ इंटू एम जी। अब क्या करते हैं, दोनों को डिवाइड कर देते हैं। डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, टी एफ M A two divided by T F G will be equal to, ऊपर आई बच जाएगा। अभी ऊपर क्या है, ठीक है, M molality of M A two divided by नीचे क्या है एम जी, एम जी के बदले मैं ये वाला लिखूं क्या, मोलालिटी ऑफ ग्लूकोज के बदले टू एम एम ए टू लिखता हूँ। तो क्या ये कैंसिल हो गया और दोनों का फ्रीजिंग पॉइंट सेम है, ये कैंसिल हो गया, मतलब यहाँ पे मैं लिखता हूँ I is equals to क्या आ रहा है, टू आ रहा है ना। अब अल्फा का फॉर्मूला क्या है, I minus one divided by N minus one. I आ गया आपको टू। अब ये डिसोशिएट होने के बाद आपको कितने पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं, तीन पार्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं, तो three minus one which is one by two that is zero point five. तो थर्टी सेवन का आंसर है अपना सी। क्लियर, सिंपल। तो इस तरीके से सॉल्व किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थर्टी एट प्यारा सा क्वेश्चन है आयोनिक इक्विलिब्रियम का, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट का। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट ऑफ AgCl दिया है अपने को। Precipitation of AgCl will occur only when the equal volumes of which of the followings are mixed. अब देखिए AgCl जब डिसोशिएट होता है तो क्या देता है, Ag plus plus Cl minus. KSP क्या है, solubility product, Ag ion multiplied by Cl minus ion. आप मुझे बताइए एक सोल्यूशन में प्रेस, आप ऊपर से नमक डाल रहे हो let's say, तो नमक डिसॉल्व हो जा रहा है, हम्म, लगभग तीस ग्राम डाल दिया, बत्तीस gram, whatever is the saturation point. Saturation point आने के बाद आप एक्सेस डाल रहे हो, तो एक्सेस आयन जब आ गए तो जा, तब जाके वो प्रेसिपिटेट दिखाएगा ना। तो केएसपी से ज़्यादा अगर आयन्स आए तभी जाके प्रेसिपिटेशन होगा, मतलब ये जो वैल्यू है इससे ज़्यादा आंसर आना चाहिए। Ag plus और Cl minus के कॉन्सेंट्रेशन को मल्टीप्लाई करोगे तो, तो ten raise to minus four, ten raise to minus four, ten raise to minus eight आ जाएगा। अरे पहले में ही आंसर आ गया, ten raise to minus eight is a bigger value, तो ए इज द आंसर. इसको करोगे तो क्या आएगा, ten raise to minus fourteen which is a smaller value, ten raise to minus ten. ये क्या है, ten raise to minus ten है, बट ऊपर वाला वैल्यू ज़्यादा है ना, वन पॉइंट एट भी है उधर। ये ten raise to minus twenty, ये तो दूर दूर तक नहीं है, तो अपना आंसर क्या हो गया, ए। तो हमेशा याद रखो आयन्स का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हुआ तब जाके प्रेसिपिटेशन होगा। Next, important step in the extraction of metal from carbonate ore is. Carbonates के लिए इंपॉर्टेंट स्टेप कौन सा होता है, याद रखिएगा कैल्सिनेशन। अब मैंने आइसोलेशन ऑफ एलिमेंट्स का वन शॉट तो नहीं बनाया है, बट अगर रिक्वेस्ट ज़्यादा आती है कमेंट सेक्शन में तो आइसोलेशन ऑफ एलिमेंट्स का वन शॉट मैं कंसिडर करूंगा। एक वही चैप्टर बचा हुआ था, आप मुझे बताइएगा, है ना।
Which substance would give a solution with a boiling point? Which substance will give a solution, मतलब वो solution बना रहा है with a boiling point below that, that of pure water. मतलब उसको प्योर वाटर में डालेंगे तो उसका भी बॉइलिंग पॉइंट लोअर कर देता है। ऐसा कौन सा है? मुझे तो डायरेक्टली एक ही दिखाई दे रहा है, that is ethyl alcohol, क्योंकि इथाइल अल्कोहल का boiling point is very less as compare to water, तो पूरे सोल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज कर देगा। Clear? Next question number 41। In van der Waals equation of states of a real gas, the term that accounts for intermolecular force, A है ना, A is the constant जो intermolecular force बताता है। B क्या बताता है? B constant आपको excluded volume बना, बताता है। मैं states of matter के वन शॉट में मैंने ये कवर किया है। तो A कहां पर है? A, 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 option B. Hmm, this is what is called as, uh, pressure correction term. Pressure correction term. Hmm? Next question number 42। अब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, 42 question. Which of the following properties don't help in differentiating different hydrated isomers of this? अभी इसका मतलब क्या, डिफरेंट हाइड्रेटेड आइसोमर क्या होगा? क्लोरीन के पास 6 लिगैंड्स होने चाहिए, तो ये आ जाएगा C L three dot three H two O और बाहर क्या आएगा three H two O. Clear? अभी इसी का हाइड्रेट आइसोमर बनाना है तो एक वाटर को अंदर भेज देता हूं और एक क्लोरीन को बाहर डाल देता हूं। अब देखिए ध्यान से, क्या कंडक्टिविटी में इन दोनों का मैं कंडक्टिविटी अगर मेजर करूं तो सेम आएगा कि डिफरेंट आएगा? डिफरेंट आएगा, क्योंकि यहाँ पे सी एल माइनस आयॉन्स मिल रहे हैं मुझे, तो conductivity is the measurement to differentiate. But यहाँ पे क्या बोला है, which does not help. Precipitation of A G N O three, yes, इससे भी हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं ना, C L minus will get precipitated, यहाँ पे बाहर तो कोई आयन से नहीं है प्रेसिपिटेशन के लिए। Dipole moment, yes, Werner's theory अगर आपने पढ़ा होगा तो यहाँ पे इनका जो, अ, स्ट्रक्चर है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा, तो डाइपोल मोमेंट भी थोड़ा सा इफेक्ट होगा। सवाल आता है मैग्नेटिक मोमेंट। मैग्नेटिक मोमेंट तो क्रोमियम के ऑक्सीडेशन नंबर के ऊपर डिपेंड करता है ना, तो यहाँ पर क्या है ये, आ, क्या है भैया, C L three water is neutral है ना, वाटर न्यूट्रल है, तो ये आ जाएगा आपका प्लस थ्री प्लस थ्री दोनों साइड में, तो ऑक्सीडेशन नंबर तो सेम है, तो मैग्नेटिक मोमेंट भी सेम आएगा। 42 का क्या है, किससे हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, magnetic moment. Next 43, hmm, if 200 ml of helium At 0.66 atm, okay, and 400 ml of O2 at 0.52 atm are raised in 400 ml vessel. Okay, 400 ml के वेसल में डाला है। Okay, find the partial pressure of helium and oxygen. तो देखिए पहले हीलियम का जो वॉल्यूम था 200 ml था और उसका प्रेशर जो था 0.66 ATM था, बट अभी हीलियम को हमने क्या कर दिया है, 400 ml में डाल दिया है कंटेनर में। अब वॉल्यूम ज़्यादा आ गया ना, वॉल्यूम ज़्यादा आ गया तो अभी ज़्यादा कोलाइड नहीं करेगा वॉल्स के ऊपर। वॉल्यूम कितना ज़्यादा, ऑलमोस्ट डबल, तो प्रेशर हाफ हो जाएगा। Boyle's law, P is inversely proportional to volume, तो प्रेशर हो जाएगा यहाँ पे क्या, 0.33 ATM, है ना। और ऑक्सीजन का पहले क्या था, 400 ml था और उसका प्रेशर कितना था, 0.52। अभी ऑक्सीजन कौन से, वो भी, वो तो 400 ml के कंटेनर में वापस से आ गया ना, तो उसका प्रेशर को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो आंसर is 0.33 and 0.52, 0.33, 0.52। Answer is B. 43 का आंसर है बी। सिंपल। आगे 44, a metallic carbide on reaction with water gives a colourless gas. Carbide पानी के साथ रिएक्ट करता है, कौन सा कार्बाइड होगा? Which burns readily in air. अच्छा, जो गैस दे रहा है it burns readily in air and gives a precipitation with ammoniacal silver nitrate. ओहो, उसके साथ प्रेसिपिटेट भी दिखाता है। Which is the gas evolved in reaction? तो मीथेन, मेरे ख्याल से आंसर डी होना चाहिए। देखिए आपने कैल्शियम कार्बाइड सुना है ना, CaH2, ये आपके एक्चुअली अल्काइंस चैप्टर का क्वेश्चन है। CaH2 थोड़ी, CaC2, C triple bond C। इसके अंदर हम वाटर डाल देते हैं। वाटर कैसे डालेंगे, HOH, HOH, तो ये वाला पार्ट निकल जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा एंड क्या बनेगा, CH triple bond CH। अब इसकी खास बात क्या है ना, ये जो हाइड्रोजन है काफ़ी ज़्यादा एसिडिक है, तो यहाँ पे H plus हट के क्या आ सकता है, Ag plus आ सकता है, है ना। तो यहाँ पे प्रेसिपिटेशन दिखाएगा। तो आंसर क्या है, इन्होंने क्या पूछा, which is the gas evolve, तो gas evolved is C2H2, that is acetylene, so option D is right. Done. So last question की तरफ आ गए हैं और बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है पॉलीमर चैप्टर का। Natural rubber is the polymer of, natural rubber में क्या होता है, आइसोप्रीन होता है। आइसोप्रीन कैसे दिखता है, कुछ ऐसे दिखता है, टू मिथाइल वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन, तो अपना आंसर हो गया आइसोप्रीन। डन। सो बताइएगा चैट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में कि कैसा गया है ये पेपर आपका, मज़ा आया है कि नहीं। ऑलराइट, वीडियो पसंद आया तो स्टूडेंट्स हमेशा की तरह जैसे बोलता हूँ, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको ऐसी क्वालिटी वीडियोस की ज़रूरत है, है ना, तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं very soon in next video. Bye.